मुद्दा चर्चा में है नवस्कार मैं नरिश कोशल अर्थप्रकास्टिफ एलेक्ट्रोनिक ग्रूप की और से आप सब का स्वाद करता हूँ आज हम एक नए मुद्देपद चर्चा करने के लिए यहां प्रस्तत हैं मेरे साथ बहुत ही प्रमुख जो महमान हैं पंचकुला से वो चर्चा करेंगे जो नगर निगम का पूर्ण गठर होया पंचकुला का और उसके साथ ही साथ नगर निगम से दोप्षेतर जो हैं राजनीतिक गल्यारों में बड़ी चर्चा है इस तरव पर पंचकुला का अलाकों में और पॉलिटिशन्स को जो स्थानिय पॉलिटिक्स में जो रुची रखते हैं उनको नहीं मौके मिल सकते हैं इसको लेकर हम चर्चा करेंगे के परिशल बनने से और नगर निगम का होंगी अपने अपने क्षेतर का काम की चतनी अच्छी तरह होड़ सकते हैं इन बातों को लेकर मैं पहले आपका परिचा करावाद हूँ मेरे साथ हैं मिस्टर विजय बंसंग जो पंचकुला के एक बहुत ही मूल निवासी भी है और बहुत ही पुराने जो नेता रहें छा इसका गठन था इसमें क्या कमिया थी क्या खामिया थी इसको लेकर यह कोट में गयते इनका कहना यह था कि कालका और जो जो पिजौर है और कुछ क्राम है वो जगनलिगमे शामिल नहीं हो कि और ये जो थारभ जो बदलाव हुआ है अब दोवारा से पुनल गठन हुआ है इसका च्छरे कुछ बानसर शाब को जाता है तो बानसर शाब आपका यहां हादी स्वाज़त है मैडम लतिका शर्मा भी जो हैं यह परज्जे की महताज नहीं यह भारती जनता पार्टी की एक वरिष्ट नेता हैं और पहले यह विधायक रहे चुकी है काल कैसे और शुष्म सुराज के बहुत करीब रही है दिल्ले तक में इन्होंने काफी जो राजनिती में जो सक्रीटा अपनी दिखाई है तो आपका मैडम हार्दीका बिजंदन है यहाँ पर इसके बाद हमारे साथ है भाद सिंग दमदमा आप जन नाएक जनता पार्टी से जो हैं पंचकूला क के परमुक हैं परवक्ता हैं परदेश के और इनकी श्रीमती किर्विन चौजरी यहां से चुनाब भी लड़ चुकी हैं तो आपका यहां पर हार्दिक स्वादित है दमदमा जी और हमारे साथ हैं कॉंग्रिस के और सिंगना जी जो है यह भी पंचकूला के बहुत पुरान करने से पहले विरे बांसर जी आपके यह जारना चाहूंगा कि यह जो बदलाव हुए वीच में बहुत देर निगम रुका रहा भंग रहा इसके बारे में थोड़ा संक्सिप्ट में आप अपना पर कर दीजिए कैसे यह कानोनी लड़ाई अपनी लड़ी अपनी लड़ी ह जिसको लेकर हम पंजावराना हाई कोट में मैंने यह का दायर की थी मैंने कहा था उनीस सो चलन में शेक्शन 3 के तहर तीन कमेडिस को मिला जा सकता और शेक्शन 3 वी में यह मैंचिना के 3 लाग की वादिया नहीं थी पंचेती राज एक्ट की सेक्शन एक और आठ की तहर द्रचा दे दिया था उसके बाद सप्रीम कोट में चलेगी वहां स्टेय हो गया था और सेलेक्शन भी होगा था उसके बाद होड़ रहा है उसको लेके हमारे ही मत था कि जो करामिन शित्तर और पंजार है कालका है यह पिछड़ा है और इसके लिए लग से नगर परश्द ह नीच चाहिए और जंगे लोगों का भी कास्थ है धन्यवाद लटका जी मैं आप से सीधा स्वाल करना जाओंगा अगले सेग्मेंट में हम बात करेंगे कि आने वाली जो चुनाब होंगे परश्द के या निगमते उसके समझ में आपकी पार्टी की क्या पोजिशन रहेग की उसकी बात हम अगले सेग्मेंट में करेंगे आपके सीधा इस पार्ट सवाल में राया है कि ग्यांचेद गुपता जी ने एक पत्र लिखा है एक्चेम्टी फैक्ट्री में काफी जगा खानी पड़ी है वहां पे उन्होंने कोई फैक्ट्री लगाने की बात की है कि कोई हथार त्यार करने की पैक्ट्री क्योंकि सभी जानते हैं कि हमारी हर्यान की लाइफ लाइफ लाइन थी और मेरे को खुशी है कि जब से हमारी सरकार दोजाचाओदा से आई तो हम ने विशेश रूप से लिया और हम विया रज देकर के लगातार जब मनोर पारिकर भी रक् मंत्री थे केंद्री तब भी हम एक लेटर ले करके गए कि यहां पर एक यहां पर द्योग लगना चाहिए डिफेंस का और आज भी इसकी 101 में हमने एक एपर मंडी का भी दिया है जिसे 10,000 लोगों को रोजगारी मिलेगा और उसके साथ ही इसको हमने कई उसके लिए दिया आज भी मैं मुख्य मंत्री जी का बहुत बहुत दन्यवाद करना चाहते हूं कि हम्टी में क्योंकि केंद्री भी सरकार हमारी है तो केंद्री मंत्री से मिल करके उन्होंने इस बात को पहले भी रखने का काम किया था और मारणी है मुख्य मंत्री जी ने प्रधान मंत्री को कालका को बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि नौजवान के नाते भी और जरना एक जनता पार्टी है उसके प्रमुक्ष है वह भी बहुत यंग जो है युवानिता है और आज भारत्री जनता पार्टी के सास्थ जे जे पी का जो है वो दोनों का मिलकर गटपंदल है ऐसे हल सब्सक्राइब का जो हैं यह चीज़ें जो है जब आप सरकार में हैं अब मौका है क्या इसके लिए आपकी क्या प्रास्थ निपने रहेंगे कैसे आप इन चीज़ों को या और कुछ समस्षा है जो आप बताना जाएंगे यह परिपरेश्ण के गठन में क्या फायरे क्या कालका विधानसवा इस परकार से विधानसवाती के कुछ है कि हमारा अंच पहाड़ी शेतर काता था कालका में और किस परकार से पिछली सरकारों ने क्या किया नहीं किया लेकिन आपने जो समस्षा हैं वो इसी परकार से समस्षा हैं थी लेकिन मैं बताना चाहूंगा आपक पहुंच चुकी है और बिजली की तकरीवन कहीं को इसमस्य रहे चुकी है अदरवाइस पानी के ने काफी ट्यूबे लग चुकी है पानी की समस्य रही बाद अगर हम फोकस आज की विशे पर ही करने पर आएं तो नगर नियुम से जो नगर प्रिशत पिंजोर अलग हुआ इ लेकिन वह कालका के उस अंतिंग छोर तक जहां विकास की जुरूरत है जहां पे पहचान नहीं जी शेयर तरगी वहां तक पहुंचना जरूरी था लेकिन अब जब नगर प्रिशत अलग हुआ है यह पूरा सरकार का माननिया मनहुरलार खटर जी और मानिया दुशन चुट शेत्र के लिए वह अपनी लड़ाई में लड़ेगा तो हमारी यहीं कि अब भी इसके बाद जो चुनाव होता है अच्छे नुमाइंदे चुन कर आएंगे और विकास पहले से और तेज गती से हमारे कालका के अंदर और पिजोर के अंदर होगा जाब आप कांगर्स से हैं कालका में MLA परदीर चौजरी हैं कॉंगर्स से हैं और हम्ती बनाने का यह खूल पूर्पूर्ट्री का जहां तक श्रेय भी जाता है आपको उसके बाद होने की जो है वह भी जो आपके सिर्पे की जो है वह बादा पोड़ा जाता है कि यह उनकी वज़े से हुआ तो ऐसे ह भी आपका प्रतिनिदी है अब निचलेशतर पर भी परिशन में आप आते हैं और इसके लिए प्रयाश करते हैं तो यह जो पूर है या पंच कुला है इसके भागे को लेकर या और दूसरी जो बात है कालका के बारे में उसमें आपकी क्या प्राथ मिंता हो सकती है जहां त जाता है इसमें कोई कहने सुनने की बात नहीं दूसरी बात बरही निगम की और प्रिशत की बर्बाद करने का अब डेटिव में ने वह आपकी अपने समझ्जा समझधार को समझाना नहीं पड़ता आप आपके और कहना चाहूंगा निगं कोई बुरी चीज नहीं थी वह तो तरक्की चाहिए काल्का की और पिंजोर की इसमें बिकाल हमारे जो कांग्रेसी रए कुछ इस से खुश भी यह कुछ से हमारा मतलब तरक्की होने से और यह बिल्कुल सचाइब कि पिछला निगम जबसे बना था तब से विवाबदों में था इवन नीगम में हमारे प्रतिनीधी थे दूसरी पार्टियों के में थे और यहां तक नीगम की चोटे चोटे प्रतिनीदी आएंगे leadership विक्सित होगी लेकिन दूसरी बात funds कहां से आएंगे सबसे बड़ी समस्य पैसे ही है निगम के पास पैसा था लेकिन पिछले वर्त में जो सरकार है उस पैसे को कालका पिंजोर को नहीं दे पाई और जो उस समय चूने हुए प्रतिनी कि बनाएंगे मुझे यह समझ आ रहा कि इसमें गल्ता कि हैं को गुम्रह किया जा रहा कोई पहाड़ी दिखा रहा है कोई कद दिखा रहा है मैं आपको बताऊं जब तरीक्टे से काम नहीं होगा कालिका में समस्चा है हस्पताल की कह दिया जाता है सो बेड़का बनेगा लेकिन वह रेप्सिरल बन गया का को चाहिए मिनी सेक्ट्रियेट कालका को चाहिए सूलब सोचाले कालगा अच्छे पार्क नहीं ले आएं पिछले पांट साल में यही कारण है कि कालका के लोगों ने प्रिवर्थ परिवर्थ प्रदीप जी करने बने पता है करना चाहूंगा कि आप कानूनी रूप से बहुत ही इसे चीज़ को समझते हैं इसका भावी सब्रूप जो पंचकुला और कालका की अलग से परिशल परेंगी उसका भावी सब्रूप कैसा होगा या कैसा होना चाहिए और निगम में कैसा रहेगा हम अपने लप्सकों के इसा है जो बात कर रहे हैं नगर निगम की पंचकुला भी सिटी में आता है तो हम पाते हैं बी क्लास कालकां सब्सक्राइब अगर हम होसेंट करूंचारी की विबात करें पंचकुलों 20 प्रसेंट है दस किलोंटर चलगे वही कार्पुरेशन का एरिया था उस है पंचकुला है उसके पंचकुला कर लग है हमारे को उतनी टेक्स देना पड़ता था मैंने दो चार सेक्शन चार दो चार सो तेरह में भी कॉंगर्स से यह करवाया था स्वित्री जिंदल जी ती कि गाम में जब तब कार्पॉरेशन नहीं हो जाती है तो मेरा हमारा कहना यहीं मतलब था कि एक तो स्टाप नहीं है चारी किलोमेंटर का दाया था हम ने यह अपजेक्शन लिए थे और इनके पास नहीं इतना स्टाप है एक छोटे से काम के लिए पंच को लाना पड़ता है आब कालका में सब चीज़े हैं दबतर है आप जब एक रिप्रेजेंटेशन की बाद मैंसे पहले किए हमारे छेप सिर्फ एमसी थे अब 32 होंगे और मेरे वड़ा केस में मैं आप तो शोटा हटके बता दूं में कमारती नहीं कहाता सरकार को कि हम तो छोटी छोटी बात कर रहे हैं घर पर जाने की और हर्याना सरकार तो इस बात को मैं हमारा मतलबी था कि छोटा एरिया हो और लोगों को उसकी जो सुब्दा है उसके मसाब टेक्स लगे मैंने पहले भी रिप्रेंशन दी थी उस पर कारवाई भी हुई कि जो पंचकुला कालका के लोग हैं वह बहुत ग्रीब हैं वहां कोई ड्वैल्प नह है तो उनके बरापर जब उनको सुद्दा भी नहीं है तो उसके साथ से हमारा यह था जब प्रपोचल की गई कुछ लोगों ने उसको अपोच किया मैं उसमें भी पार्टी था कि नहीं का लोगों को भले के लिए उनकी के लिए अब कुछ के मारे सथी कह रहे हैं पैसा कहा सब्सक्राइब के लिए सरकार ने पीछे पॉलसी बना दी कि वह अपने साधन आप जटाएंगे सरकार को नी पर कार्पोरेशन के लिए उत्तरही नगर परिश्यत के लिए उत्तरही सारी जो सुद्दा है उसको मिलती हैं तो इसमें की कोई फर्क निपड़ता और हिले रिय जब भी आए हैं तो मेरा तरक यही था कि जब हम टेक्स हमारा को बरबर मांग रहे हैं हमारे सुद्दा कम है स्टाब हमारे पास नहीं है तो उन चीज़ों को देखते हुए मैंने यही कहा था करूनी तो यह बाते देखते हुए अब डॉलमेंट आएगी लग बजट इससे डॉलमेंट होएगी और सारे लोग इस चीज़ों को तो जब लशकर जी मैं इस पॉइंटर लेव देखिए हमारी जो डिसकेशन है आज की कोई पुलिटिकल आपसमें बहस की डिसकेशन नहीं है हमें परिशद और निगम के बारे में बात करनी है उसकी रचलात परिशद के बारे में लोगों की अलग लगर आए है काल का कहता है कि हमें बंचित कर दिया गया है या और भी बहुत सी बात है ऐसे तोल बेरियर है उसमें इस्थानिये लोगों की कई तरह की समस्या है जिनका मैं प्रशन नहीं करना जाओंगा आप अपनी और से ही कि आप अपने लाके की प्रतिनिदी होने के नाते और परिशद के परिप्रेक्षे में जो परिशद बननी है उसको देखते हुए इन खास मुर्दों को लेकर और अने कि आने वाला जो चुनाब परिशद का होगा उसके वग्या समभावनाय आप तलाशते हैं और क्या आगे का मुक्य मंत्री मनोरलाजी के नेत्रत्व के बाद जो अजासी के बास तक कालका में काम नहीं हो पाया था वह विधान सवाव काम हमने की पजयते हैं और वो बनना शुरू हो गया है, छे महीने के अंदर उत्यार हो जाएगा, अमरावती अंडरपास, जो आज तक कभी नहीं बन पाया वो, और इसी तरह पिंजौर में आज तक कभी सिवरेज नहीं थी, पानी और विजली का काम, ऐसे ऐसे काम, और मुक्यमंत्री जी का धन्यव से मिलाने का काम किया, और ये तो डिसीजन बहुत पहले हो जाता, यदि कॉंग्रेस की मेर, वहाँ पर पोर्ड में नहीं गई होती, और मैं धन्यवा देना चाहूंगी कालकावासियों का, कि उन्होंने अपने विकास के लिए, मारणी मुक्यमंत्री जी का भार प्रकट किय हम कालकावासिय हैं, मिल करके चाहते हैं कालका का विकास हो, और मा कालका की छत्रचाया हमारे उपर है, और बनी रहेगी, और इसी तरह हम लगातार काम करते रहेंगे, क्योंकि भारते अंता पार्टी कभी चुनाओं की राजनीती नहीं करती, वो राजनीती करती हैं सिर्फ कर बुलंद इतना कि खुदा पूछे बता तेरी रजा गया है तो जब मिल करके काम करेंगे तो कोई ऐसा काम नहीं है का और परिशद होने की क्योंकि और समय क्या होगा नहीं होगा नोटिफिकेशन जारी होगी मैं तो सिर्फ मानेने मुख्यमंत्री जी का धन्यवाद करना च सब्सक्राइब जो पंचकुला का एक तरह से हिमाचल पर्देश का भी जो आप कह सकते हैं वेपारिक तरीके से भी कहें तो बहुत ही एक जीवर रेखा की तरह है यह शिंबला हाइवे मान जा जा जाता है चंडिगर में शेव का जो वेपार्त शारा मंडी जो यहां पे थी कहले उसके बड़ा काफी वहाप हो रही है पिछले दिनों में कि पहले मंडी पंचकुला की जो मंडी सी वह सेक्टर 21 में उसमर्ण वहां पर या दीश में या इस बीस में चली उसके बाद आब उसको शिफ्ट करने की प्रस्तावित है जो त्यारी है वह एक्टेम्टी की त है जिसके लिए विदान सभा के स्पीकर जो पंचकुला के विदायक भी हैं वह यह मांग कर रहें कि यहां तो कोई फ्रस्ट्री लगनी चाहिए हत्यारों की या किसी चीज़ की जिससे आपके लाके को रोजगार्गी भी मिलेगा तो एक सरकार के साथ एक सहयोगी होने के न कि है इसके बारे में आपके क्या राही होगी और क्या जो मूल प्रश्टर है आप चाहेंगे के कालका की निवातन शेतर से अगर घारती जंता पारटी का डिकार होता है तो परश्ट का हो फिर कि आरा यह कैन बात में आप का वाला आ चुके हैं मैं जरूर बताना चाहूंग उसमें चाहे डिफेंस फैक्टी भी लगे लेकिन सबसे बड़ी बात है कि नाम रख दिया जाता है कि नाम रखना होता है सेम बंडीज इस परकार से उसमें अकेला फनों का काम नहीं होगा हमारे शेत्र के किसान भी है जो सबजी है टमाटर है मोर्नी शेत्र से आप निकल कर आई है जितना खेरा टमाटर वो सब चिज्जों का वहां पर एक हर आड़ती भी बैठे का उस प्रकार से काम होगा और अभी अभी मैं आप से इस पहले एक वाइदा किया था कि 75% रोजगार हिमाचल की तर्जबर हरेना वासियों को मिले अभी मताना चाहूंगा कि हिमाचल परदेश के सके होने के कान हमारे युगां को हिमाचल में रोजगार नहीं मिल पाता था और चैहे वो कालाम हो चैहे बद्दी हो यहां तो 70% की र करता है लेकिन जिस परकार से बाद किया कि आदनी यह पुरविदाइका जी ने भी बात कहिए कि लगवाद दस हैजार लोगों को रुजगार मिलेगा चाहें लेकर भी आए अगर इतना रुजगार मिलता है तो आप 75% की रिश्यों के हिसाफ से ले लीजिए कि हमारे शेत् संगठन के निर्ने होते हैं जो संगठन अपने लेवल पर इन चीज़ों का निर्ने करेगा और हमारे लिए जो भी संगठन का जो भी आदनी है दुशन चुटाला जी मुख्यमंत्री जी मनोहला जी डिसीजन लेंगे कालका की विशे पे हम उस प्रकार से संगठन के तौर और हम पूरी तरह से काम करेंगे और अभी इसके जो आपने मंडी वाली बात ही कि हम डिफेंस का भी जो ग्यांचन जी ने गुपता सब स्पीकर साब ने एक लेटर लिखा है तो उसका भी हम तहीं दिल से स्वागत करते हैं कि बड़ी इंसली यहां भी बड़ी फैक्ट्री है यह नजदीक है अगर इस परकार की बनती है तो शेत्र के लिए बहुत बड़ी बात होगी हमारे युवाओं को रुजगार मिलेगा और नगर प्रिशत के आपके विशे के वपर हम फिर कहते हैं कि बजट का कोई विशे नहीं है जैसे सिंगला साब ने कहा था क्योंकि हर जाहिक जी के मारफद में जब लतिगा जी ते महालरी है गाओं के अंदर इतने काम और खेंए मेरे खुद का गाओं आपको दहान देता हूं कि मेरे गाओं में 99% काम और आप चैनल के मद्दम से गाओं के अंदर विजिट कर लीजिए आपको इतनी मिलेगी लेकिन पैसा आप से बेही आनुलोग है कि आप अपनी भावी योज्जनाओं के बारे में परिशन बनने के बास तो उसमें मुखरुत से बाकी तो आप अपनी में तरश से लोगी कही एक तो क्या आलेक्शन में आप क्या संभावनें इसमें तलासते हैं आपके निर्वाज चेंट तरसे ऑलेडी कंग्रेश के जो एमअले हैं प्रदीप चाधरी और आपके एलाके में काफी वर्णिक शित्र भी आता है। उसके उसको लेकर भी कई तरह की बातें जो है पहले कर बहुत पिर्शित होता रहा है यह क्या में क्या रखकी कर सकते हैं किया मिकास की संभावने तला सकते हैं और दूसरा जो जैसे मैंने यह बजट कि आप बात करें तो आफ्टरांग वह एंपले हैं मेने को जो इलुकेट होता है उसका किस तरह से आप सद्विव कर सकते और क्या आप यहां से स्थानी जो आप तला सकते हैं इस बारे में आपका क्या चाहिए मैं आज बिल्कुल संतूस्त होके जाओंगा जहिताज बंसर साथ की मैं सिर्फ कमियां बता रहा था मैं एक न शक अपना जाहिए कर रहा था कि जो पिछले पांच साल में नीगम में बहुत बजच्ट की संभावना होती है काल का पिचोर तरक्की नहीं कर पाया परिशद में उसकी क्या संबाना हम परिशद बनने के खिलाफ नहीं हमें तरक्की चाहिए हमें लोगों ने तरक्की के लिए वोट दूसरी बात रही कि इलेक्षन की इलेक्षन तो होंगे और अब तो मैडम ने भी कह दिया हमारी तो एक बहुत अच्छी बात बता हूं तो यह बैठे जनता ने चुना है अगर अब के कंगी का सबस्की कमी हमें विकास करना मैं कारों जब मातंगे विखाएं पिंजोर की तरक्वे हमारा मतलब हम बहुत स्वार्थी है काम का पिंजोर करने से नहीं तो मैं तो बहुत हो गए जा रहा हूं कि दोनों यह हम तो इनको क्दों पर हमें खूब पैसा कालका की तरक्की दें पिंजोर की तरक्की और तो यह रुके हुए काम है, मैं आपके चैनल के माध्यम से मैडम से निवेदन करता हूँ, कालका पिंजोर का जो कारोबार है, पूरी तरह सफर कर रहा है, पार्किंग ना होने की वज़ा से, हम लोग hand to mouth है, मैं निवेदन करता हूँ, अगर आपको कहीं हमारा साथ चाहिए, किसी उस हैं, कालका में पार्किंग चाहिए, जो पहड़ी दिखाई जारी है, जो खड़ी दिखाई जारी है, इसके अंदर बहुत बड़ा गैप है, जो पहड़ी दिखाई जारी है, उसका माली कोई हो रहा है, उसके रस्ते का माली कोई हो रहा है, खड़ का कोई माली को रहा है, हमें मतलब चुना हैं कांग्रेस पार्टी को सरकार आप की है तो हम तो मांगने वाले हैं और आप लोग बैठे हैं किया हम देंगे तो अच्छी बात है हम तो खूश है इस पास साथ सालों की मांगे बहुत हो पाया जितना एक सांस में सिंगला जी ने किना लिए एक मिनट के सब्सक्राइब आपनी बात कहने हैं अभी के विश्य बात चाहरी थी हमने एक समीति बना रखें सभी दनों के लोग है एक चम्टी की बात अभी कुछ लोग कंफ्यूजन कर रहे हैं कि पहले 800 क्रोड का वजट आया मिशीन डूल के लिए ऑंदा रिकॉर्ड है एक हजार सी क प्रोड का बजट आया टेक्टर प्लांट के लिए 2013 में इंप्लाइज की जो एज रेटेर्मेंट है फिफ्टी एट से शिष्टी की उसे एक इंप्लाइज को पंदर बंदर अलाग का पैदा हुआ काउंडर्स के टेड़ में 2016 में अक्तूबर में स्था इक्तूबर में बीन सब्सक्राइब के लिए अब भी फिर इन्होंने बहुत पर स्रकार में उसका एक क्रूंब और सुच्छ्छन में हर्याना पंजब एच्छंच नन्समिंव बंदरें चार सो चारी एकर जमीन हर्याना गौवर्मिंट हचाइशीदी हचाइशीदी साथ लाक उरे पर इकड़ें आप से उनको देगा जो मंडी की बात कर रहे हैं मेरे को नहीं लगता आपको हर्याना में आप बहुत प्राणे पत्रकार हैं उंडली में यहां देख लेना बजट है ना यह मंडी बनेगी इसे सिर्फ पंचकुला के पुलिशन हटाने के लिए हमारे को पुलिशन थोखने थे ना यहां से प्रड़क्ट है ना कि रुजगार म हमें मंडी नहीं चाहिए हमें रस्ती चाहिए रोजगार किसान विरोधी है किसान किसान की तरह को पुलने कठित किया गया है जिसमें से पंच जुप पिंजौर और कालका को अलग की रहे सभी जानते हैं पिंजौर जो है महाभाद के टाइम से पानों से जुड़ा हुआ कालका मता बहुत बड़ा मंदिर है इसका अपना अपना मतु है एक तरह से हिमाचल के लिए प्रेटन के लिए एक मुख्य द्वार कहा जा सकता है जो कालका और पिंजौर है इसी के साथ हम अपनी बात को इस आशा के साथ समख्ष करते हैं कि आने वने समय में निगम और ये परिशित के जो नए चुने हुए प्रतिनिधी होंगे इस शेत्र को जिसको शीवालेक तलहटी हो तरहटी है उसको चूनती है और जहां पे खुराना जैसे लोगों अपने आशियाना बनाने की बात कि है तो इस आशा के साथ के इन पूरे शेत्र का पूरे काल का हलके का पं कास्ट टीवी और बेल आइकें दबानन अभूलेगे